Welcome back student to my YouTube channel SR English classes. Students, हम Noun को बहुत डिटेल में, डेप्थ में पढ़ रहे हैं, उसके सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को देख रहे हैं। इसमें हमारे बहुत सारे सेशन हो चुके हैं, लगभग तीन चार सेशन मैं करवा चुकी हूँ और सेशन आगे भी बहुत लंबे होंगे। लेकिन ये आपकी को श्योरिटी है कि अगर आपने इतनी डिटेल में पढ़ लिया तो फिर आपको कहीं से और से Noun पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको प्रैक्टिस करनी होगी और मैं प्रैक्टिस सेट भी इसमें बताऊंगी और वो आपने लगा लिए तो किसी भी तरह का क्वेश्चन आप कर पाएंगे। चलिए, इसके लिए पहले आप एक क्वेश्चन समझिए, फिर मैं ये वाले रूल समझाती हूँ ताकि आपको अच्छे से। ये क्वेश्चन देखिए आप, cities after cities, cities after cities were destroy by the army. अब ये क्वेश्चन देखिए, आपको इस क्वेश्चन में कहीं कोई मिस्टेक्स नज़र आ रही है, कोई एरर नज़र आ रही है? अभी आपको नहीं नज़र आ रहा होगा, है ना, क्योंकि सिटीज़ प्लूरल है, फिर ये प्रेपोजिशन है, फिर सिटीज़ प्लूरल है, फिर उसके बाद वर जुड़ा हुआ है, है ना, पर इसमें एरर है। ओके, अभी रूल समझाऊंगी तो आप खुद इसके, इस एरर को छांट पाएंगे। अगला वाला क्वेश्चन देखिए, Hours after hours were passed but she didn't turn up. इसको भी देखिए, ऊपर वाले क्वेश्चन के समान ही है। कोई मिस्टेक्स लग रही है आपको? नहीं लग रही है? ये पूरे क्वेश्चन आप एक बार इत्मीनान से देख लीजिएगा वीडियो को पॉज करके, मैं आपको रूल समझाती हूँ। ओके, ये सारे आपको राइट लग रहे होंगे, है ना। ये टेन क्वेश्चन है, पर ये टेन क्वेश्चन में कुछ ना कुछ एरर है। इसी तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। सपोज टू भी आप ये नीचे वाले question, I have two and half rupees only, है ना, इसी टाइप के आपको क्वेश्चन एग्जाम में मिलते हैं। ओके, आज हम रूल नंबर फिफ्थ और सिक्स पढ़ेंगे। पहले Noun क्या होते हैं, उनके टाइप्स क्या होते हैं, और पहले के फोर रूल मैं आपको डिटेल में समझा चुकी हूँ, है ना। अभी फिफ्थ और सिक्स रूल देखें। कुछ Noun प्लूरल एवं सिंगुलर दोनों में एक ही रूप में रहते हैं, जैसे deer, fish, crew, family, team, jury, car, pig, trout, aircraft, council. ये जो हैं, ये चाहे सिंगुलर हों चाहे प्लूरल हों, ये इनमें कोई परिवर्तित नहीं होता। जैसे आपको छोटी क्लासों में अक्सर करके पूछा जाता है स्टूडेंट्स ये, ठीक है, डियर, इसका प्लूरल बताओ। एट्थ क्लास में आपको मिलेगा, खूब पूछा है। ये फिश पूछा गया है आपसे कि फिश का प्लूरल बताओ, ठीक है।
है ना। ये दो वर्ड तो बहुत कॉमन आपको पूछे गए हैं। अब जैसे ये तो आपको समझ में आ गया होगा टीम फैमिली, क्योंकि ये ग्रुप वाल में है तो ये समझ में आ गया है, लेकिन ये डियर और फिश ये आपको नहीं वो होता है। एयरक्राफ्ट ये भी दिया हुआ है आपको एट्थ क्लास में। ओके, चलिए अब इसके देखते हैं क्या सिंगुलर हो या प्लूरल हो, इनमें परिवर्तन नहीं होता है। जैसे देखिए ये एग्जाम्पल देख लीजिए, our team is the best, ठीक है। अब जैसे ये सिंगुलर, इसमें के साथ हमने जो इज लिया हुआ है, ये, ये किसके हिसाब से लिया है हमने, सिंगुलर के हिसाब से लिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि टीम यहाँ पर सिंगुलर है। सेकंड वाला क्वेश्चन देख सकते हैं आप, our team are wearing their new uniform. अब यहाँ पर टीम है लेकिन यहाँ पर ये कैसी है, प्लूरल दर्शा रहा है, है ना। इसके हेल्पिंग वर्ब से अपन को समझ में आ जा रहा है कि ये प्लूरल है। उसके बाद अगला देखें, the jury is considering its judgement. यहाँ पर ज्यूरी कैसी है, सिंगुलर है, है ना, इज से पहचान में आ रहा है। फिर the jury are considering their verdict, वहाँ जजमेंट था क्योंकि किसी एक के बारे में जब देते हैं जब क्या होता है, जजमेंट होता है। लेकिन जब किसी मतलब बहुत सारे मान लो दस जज बैठे हैं ना, तो वहाँ पर बैठकर कोई निर्णय दिया जाता है तो वो क्या हो जाता है, वर्डिक्ट हो जाता है। फिर one fish is there in the pond, एक फिश कहाँ पर है, तालाब में है। और there are many fish in the pond, तालाब में बहुत सारी फिश हैं, ठीक है। तो मतलब सिंगुलर, सिर्फ इसमें हेल्पिंग वर्ब का अंतर हो जाएगा, बाकी इसमें कोई एस ई एस इस तरह से हम नहीं लगा सकते हैं। ओके, रूल सिक्स देखें, कुछ Noun जो अर्थ में तो प्लूरल होते हैं लेकिन यदि उनके पूर्व निश्चित संख्यात्मक डेफिनेट नंबर एडजेक्टिव का प्रयोग किया जाए किया जाता है तो इन नाउन्स को प्लूरलाइज नहीं किया जाता। जैसे pair, score, gross, stone, hundred, dozen, thousand, million, billion etcetera. इनको क्या है, इनके सामने वैसे तो ये प्लूरल ही होते हैं ना, पेयर्स जो हो गया, स्कोर्स हो गया, लेकिन अगर इनके साथ कोई नंबर लगा दिया जाए, नंबर है जैसे लगा दिया जाए वन टू थ्री फोर, अब वन टू थ्री फोर भी कैसे लगा दिया जाए, वन मतलब ये वाला इस तरह का वन, ठीक है, और टू ऐसे ऐसे, ये वाला वन टू नहीं, ये वाला नहीं, ठीक है, ऐसे वाला। तब देखिए क्या होता है, I have two pair of shoes. पहला वाला सेंटेंस देखें, I have two pair of shoes. अब इसको क्या करना किया है, पेयर लगा दिया, ठीक है। पेयर तो हम पेयर को प्यूलर अपन नहीं कर सकते, तो पेयर के सामने अपन ने क्या लगा दिया, टू लगा दिया, ठीक है, ऐसे तब इसकी संख्या डिफाइन हो जाती है। अगला देखें, I have two hundred rupees only. मेरे पास कितने हैं, केवल दो सौ। संख्या क्या लग गई, ये देखिए टू ये वाला लग गया। अगला देखें, she purchase three dozen pencils, three dozen लग गया, तब प्यूलराइज नहीं करना। अब देखिए इसमें इनको प्यूलर कहीं भी नहीं किया है ना, डजन्स नहीं किया है, है ना, पेयर्स नहीं किया है, इनको मैं क्या कर दिया है, सिर्फ उसके आगे संख्या जोड़ दी है। अगला वाला देख लें, she has already denote donate five thousand rupees, उसने फाइव हंड्रेड रुपीज़ पहले ही डोनेट कर दिए हैं। It is a three feet wall, है ना, मतलब सिर्फ आप नंबर देखें कि इन Noun के अंदर हम नंबर लगा देते हैं। It is five feet is widest, तीन फीट चौड़ा। अब इसको देखें, यदि लेकिन यदि लेकिन इनके साथ काउंटेबल इनडेफिनेट काउंटेबल का प्रयोग हो तो इन्हें प्लूरलाइज किया जाता है। मतलब अगर इनके साथ डेफिनेट Noun है, ठीक है, तो फिर हम इनको प्लूरलाइज नहीं करते। डेफिनेट मतलब नंबर लगा दिया है वन टू थ्री, तो निश्चित ही हो गया है कि दो चाहिए कि तीन चाहिए चार, तो वो क्या हो गया, डेफिनेट हो गया, तब हम इनको प्लूरल नहीं बनाएँगे। लेकिन अगर वो डिफाइन नहीं है, एक दो, एक दर्जन, दो दर्जन, चार दर्जन, है ना, एक जोड़ी, दो जोड़ी, ऐसा डिफाइन नहीं है, तो फिर क्या करेंगे हम इसको प्लूरल करेंगे। जैसे यदि लेकिन इनके साथ इनडेफिनेट काउंटेबल का प्रयोग होता है तो इन्हें प्लूरलाइज किया जाता है। जैसे dozens womens, dozens of wom, dozens of women. अब ये देखो जो ये, ये है ना, ये वुमन ये वाला होगा, ठीक है, लेकिन ये क्या सिंगुलर है, और प्लूरल में क्या हो जाएगा, ये इधर पर ई हो जाएगा, है ना, ये। फिर उसके बाद देखें अगला, हंड्रेड ऑफ पीपल। अब हंड्रेड को भी प्लूरल नहीं करना है, लेकिन इसके साथ ये जो पीपल लिया है कैसा है, इनडेफिनेट है, है ना, तो इसलिए इसको हंड्रेड्स को प्लूरल कर दिया है। मिलियंस ऑफ डॉलर, अब मिलियन, ठीक है, यहाँ पर डॉलर मिलियंस लगाया है, मतलब डेफिनेट नहीं है, तो ये कर दें, इसको प्लूरलाइज कर दिया है।
फिर आगे स्कोर्स ऑफ शॉप, मतलब बहुत सारी दुकानें हैं ना, कई score. Many pair of shoes, जूतों की कई जोड़ी। थाउजेंड्स, मिलियंस, ओके। इसका सेवन वाला रूल और देखिए, फिर हम पीछे जो हमने आपको क्वेश्चन करवाए थे हम उनको आपको बताते हैं। ओके, यदि किसी Noun के बाद प्रेपोजिशन आता है और फिर वही Noun आता है तब वह Noun सिंगुलर रहता है। एक Noun आया और Noun के बाद वही Noun एंड लग के किसी प्रेपोजिशन के बाद रिपीट हो रहा है, तब क्या होगा, वो Noun सिंगुलर होता है। जैसे देखो ये दिया है, इसको बहुत उससे देखो, इसी का क्वेश्चन हमने आपको बताया है पीछे है। ये देखिए इसमें ये क्वेश्चन देखिए, town after town was devastated. अब यहाँ देखो टाउन है ना कि टाउन्स है, इसमें एस नहीं लगा है, ठीक है। अगर एस लगा दोगे तो रॉन्ग हो जाएगा। और ऊपर उसके बाद ये जो वॉज लगा है ये भी कैसा रहेगा, वॉज मतलब सिंगुलर ही रहेगा, हेल्पिंग वर्ब भी सिंगुलर रहेगा और Noun भी सिंगुलर रहेगा। काय के बाद, प्रेपोजिशन के बाद यदि वो रिपीट होता है तो। फिर अगला ये देख लीजिए आप, rows upon rows of pink marble looks beautiful, ठीक है। इसमें भी देखो ये रोज है ना, ये, ये रोज, ये सिंगुलर, ठीक है, और ये वर्ब को हमने सिंगुलर बनाया। ओके, एक और क्वेश्चन देखिए, ये देखिए ship after ships is arriving, इसमें भी क्या कर दिया है, शिप्स नहीं किया है, शिप आफ्टर शिप, इसको भी अपने क्या कर रखा है, सिंगुलर कर रखा है, ठीक है। इस तरह के वाक्यों में मतलब जो ऊपर मैंने वाक्य पढ़ाए हैं, towns after towns, rows upon rows, door to door, doors to doors, ships after ships लिखना गलत है। अब ये क्वेश्चन देखें स्टूडेंट, जो मैंने पीछे आपको समय दिखाए हुए थे, जो आप लग रहा था कि बिल्कुल सही है, इसमें क्या लिखा है, cities after cities were destroy, मतलब क्या होगा इसमें, क्या क्या इसमें रॉन्ग होगा। एक तो आपका ये वर नहीं आएगा, पहली बात तो ये सिटीज नहीं होगा, सिटीज नहीं होगा तो फिर वर भी नहीं आएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, सिटी आफ्टर सिटी ऐसा होगा। और जब ये होगा तो फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा? एच आ जाएगा। क्लियर हुआ ना? इसलिए हमको बेटा ये रूल जो है ना बिल्कुल डिटेल में पढ़ने बहुत ज़रूरी है। अब पहले तो हमको लगता है इतना सारा है, हम कैसे पढ़ेंगे ना, पर आता इतने सारे में से ही है। यही रूल आपको कहीं भी कोचिंग में आप जाओगे तो यही रूल आपको डिटेल में पढ़ाए जाएंगे। अगला क्वेश्चन देख लो। Hours after hours were passed but he didn't turn up. ठीक है, अब इसमें भी क्या होगा जी, आवर्स लिखा हुआ है, इसमें भी आर ही रहेगा, एस नहीं लगेगा। फिर यहाँ आपका आफ्टर रहेगा। ओके, फिर से आपका रिपीट होगा वही Noun, और जब Noun सिंगुलर है तो वर्ब भी आपकी क्या हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी। ओके, अच्छा स्टूडेंट्स, ये बाकी के मैंने आपको दो सॉल्व करवा दिए हैं। अब आप ये बाकी के जो आठ बच रहे हैं इनको आप सॉल्व करें और इनके आंसर मुझे कमेंट्स बॉक्स में भेजें। मैं वहाँ पर चेक करके आपको बताऊंगी कि आपने सही किया है कि नहीं। इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। ओके, thank you, मिलते हैं अगले सेशन में।